सबसे पहला इंपॉर्टेंट रूल है कि बाय स्ट्रेंथ और सेल वीकनेस। हमारे को ना मार्केट में जब भी हमारे को बाय का बाय करना है ना किसी भी स्टॉक को, तो हमारे को बुलिशनेस देखनी है और बुलिशनेस जो है हमारे को ग्रीन कैंडल से पता चलती है। तो यानी कि हमारे को जब बाय करना है तो ग्रीन ग्रीन कैंडल के बाद बाय करना है। और अगर हमारे को सेल करना है, अगर हमारे को वीकनेस देखनी है तो हमारे को वो बियरिश कैंडल यानी कि रेड कैंडल से पता चलेगी। तो आप ये चीज़ का ध्यान रखो कि जब भी आप बाय करोगे ना तो आपने हमेशा ग्रीन कैंडल के बाद बाय करना है और जब भी आपने सेल करना है तो हमेशा आपको एक रेड कैंडल मिलनी चाहिए, उसके बाद ही आप अपना सेल का ऑर्डर प्लेस करो। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे को पैटर्न्स के साथ ना थोड़ा फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। देखो, किताबों में जो हमारे को चीज़ पढ़ाई गई है और जो हमारे को प्रैक्टिकल लाइफ में चीज़ें देखने को मिलेगी, जैसा कि अभी मैं आपको अपनी स्क्रीन पर ले जाकर दिखाऊंगा अभी कि किस किस टाइप के हमारे को पैटर्न्स देखने को मिलेंगे, तो उसमें ना थोड़ी बहुत गड़बड़ हो सकती है, मतलब थोड़े बहुत डिफरेंसेस आ सकते हैं। सो हमारे को ना पैटर्न्स के साथ थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, लेकिन इतना भी नहीं, हमारे को लिमिट में रहकर जो है अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को चेक करना होगा। और थर्ड इंपॉर्टेंट रूल है कि look for a prior trend. अगर आप किसी स्टॉक में, किसी इंडेक्स में बुलिश होना चाहते हो तो उसका पहले का इंडेक्स यानी कि पहले का जो पैटर्न होगा, ट्रेंड होगा, वो हमेशा बियरिश होना चाहिए। और अगर आप किसी स्टॉक में बियरिश होना चाहते हो तो वो पहले का ट्रेंड जो है वो बुलिश होना चाहिए।